नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे Cotton और Okra में लगने वाली प्रमुख pest के बारे में। क्योंकि Cotton और Okra सेम फैमिली की है तो इसमें लगने वाली प्रमुख pest लगभग सेम ही है। तो चलिए जानते हैं कि Cotton और Okra में लगने वाले प्रमुख प्रमुख pest क्या-क्या हैं। तो चलिए जानते हैं। तो प्रमुख pest में सबसे पहले आता है लीफ होपर, जिसे Cotton जेसिड कहा जाता है, फिर Cotton एफिड, फिर थ्रिप्स, फिर वाइट फ्लाई। वाइट फ्लाई बहुत ही महत्वपूर्ण pest है, फिर मिलीबग, फिर स्पॉटेड बॉलवार्म जिसे shoot and fruit borer of okra भी कहा जाता है, एवं अमेरिकन बॉलवार्म या ग्रीन बॉलवार्म जिसे हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा है जिसका साइंटिफिक नेम। इसके बारे में आपने विस्तार पूर्वक पेस्ट ऑफ पल्सेस में पढ़ा है, ग्राम पोड बोरर जिसे कहा जाता है। तो आप हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के बारे में विस्तार पूर्वक जानने के लिए आप पल्सेस वाले वीडियो में आप देख सकते हैं, जान सकते हैं। अब Cotton पिंक बॉलवार्म भी एक महत्वपूर्ण pest है Cotton में। तो इस तरह से इस वीडियो में हम विस्तार पूर्वक जानेंगे Cotton जेसिड के बारे में, वाइट फ्लाई के बारे में एवं स्पॉटेड बॉल बॉलवार्म के बारे में। तो चलिए सबसे पहले जानेंगे Cotton लीफ होपर के बारे में या Cotton जेसिड के बारे में। तो चलिए जानते हैं। तो जो Cotton लीफ होपर है या Cotton जेसिड है उसका साइंटिफिक नेम एमरास्का डेवास्टेंस है और इसकी ऑर्डर हेमिप्टेरा है और इसकी फैमिली किकाडेलिडी है। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ है? तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन जितना सारा Cotton ग्रोइंग एरियाज है, रीजन है, महाराष्ट्र, गुजरात, ये सारे एरिया में इसका आक्रमण देखा गया है। अब इसका होस्ट रेंज क्या क्या है? तो Cotton के अलावा पोटैटो, ब्रिंजल, केस्टर, Okra, भिंडी और टोमेटो और होलियोक और सनफ्लावर में भी देखा गया है। अब इसका बायोनॉमिक्स क्या है? तो जो एडल्ट होता है वो ग्रीन कलर का होता है और वेज शेप्ड होता है। तो आप देख सकते हैं एडल्ट ग्रीन कलर का है और वेज शेप्ड है। अब जो ये जो एग्स ले करती है वो सिंगली एग ले करती है और लीफ वेंस पे एग ले करती है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड चार से ग्यारह दिन का होता है और निम्फ जो होता है वो लाइट ग्रीन कलर का होता है और ट्रांसलूसेंट कलर का होता है और वो जो वेंस होते हैं लिप्स के उसके बीच में ये पाया जाता है। निम्फल पीरियड सात से इक्कीस दिन का होता है और निम्फ जो होता है वो फाइव टाइम्स मोल्टिंग करता है और इस तरह लाइफ साइकिल पंद्रह से छियालीस दिन में कंप्लीट होता है और इलेवेंथ जनरेशन वन ईयर में कंप्लीट होता है। तो हम कह सकते हैं कि एक साल में आठ जनरेशन कंप्लीट होता है, इसलिए ये एक मल्टी वोल्टाइन स्पीसीज है। तो अब चलिए इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है, तो डैमेजिंग सिम्टम के बारे में विस्तार पूर्वक जानें।
तो इसका जो डैमेजिंग सिम्टम है वो क्या है, जो, जो बोथ नीम्स एंड एडल्ट क्या करते हैं, से, सक को, सेल सेप को सक करते हैं जो भी अंडर सरफेस ऑफ लीव्स से। तो आप देख सकते हैं कि भेंस के बीच में किस तरह निम्फ पाए गए हैं। और इससे क्या होता है, तो इसे जो लीफ होता है वो येलो कलर का हो जाता है, टर्न येलो, और उसके बाद जो कर्लिंग होने लगता है, मतलब लीफ का कर्लिंग होता है डाउनवर्ड्स। आप देख सकते हैं इस पिक्चर में कि Cotton में किस तरह कर्लिंग हुआ है। अगर सीवियर इन्फेस्टेशन होता है तो ब्रिक रेड कलर या ब्रॉन्ज कलर का लीफ हो जाता है, जिसे हम लोग होपर वर्ण कहते हैं। तो Cotton में होपर वर्ण किससे होता है, तो Cotton में होपर वर्ण Cotton जेसिड से होता है। तो आप देख सकते हैं किस तरह ब्रॉन्ज कलर का, मतलब ब्रिक रेड कलर का लीफ हो गया है, तो इसे कहते हैं होपर वर्ण। इससे क्या होता है, जो क्रॉप होता है उसका ग्रोथ रिटार्ड हो जाता है, क्रॉप का क्रॉप ग्रोथ में रिडक्शन हो जाता है। अब हम इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे तो चलिए जानते हैं। तो जो अर्ली सोइंग और close spacing of cotton reduce करता है pest इन्फेस्टेशन को। जब रेनफॉल हेवी हो तो हम लोग को क्लोज स्पेसिंग करना चाहिए और अर्ली सोइंग करना चाहिए। अब हम लोग लाइट ट्रैप का यूज़ कर सकते हैं ताकि हम लोग लीफ होपर का अट्रैक्ट करें और उसको किल करें। हम लोग प्रीडेटर जैसे क्राइसोपा कार्निया का यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग स्प्रे कर सकते हैं नीम, नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट या कोई भी इंसेक्टिसाइड का। हम लोग Cotton की रेजिस्टेंट वेराइटी यूज़ करेंगे M C U three, M C U five और एम सी यू नाइन। तो इस तरह हम लोग Cotton जेसिड के बारे में विस्तार पूर्वक जानें। अब चलिए जानते हैं वाइट फ्लाई के बारे में विस्तार पूर्वक। वाइट फ्लाई बहुत ही महत्वपूर्ण pest है, ये वायरल डिजीज की वेक्टर है। तो चलिए जानते हैं। तो वाइट फ्लाई का साइंटिफिक नेम बेमेसिया टेबैकी है, इसकी ऑर्डर हेमिप्टेरा है और इसकी फैमिली एल्यूरोडाइडी है। अब इसकी distribution India, Sri Lanka, Nigeria, Congo, West Africa, Japan और यूरोप में भी है। अब इसका होस्ट रेंज क्या क्या है, तो इसका host range cotton, tomato, tobacco, sweet potato, cassava, cabbage, cauliflower, melon, brinjal और भिंडी, okra में भी है, भिंडी में भी। तो ये जो होती है वाइट फ्लाई पॉलीफेगस pest है, बहुत सारे स्पीसीज में इसका आक्रमण देखा गया है। अब एडल्ट क्या होता है, तो एडल्ट जो होता है वो माइन्यूट इंसेक्ट होता है जिसमें जो कि येलो बॉडी से कवर्ड होता है और उसमें वाइट वैक्सी ब्लूम्स होते हैं। अब जो एग्स होता है वो लिप्स पे ले करता है और एक पीरियड तीन दिन का होता है और निम्फ जो होता है वो ग्रीनिश येलो कलर का होता है और ओवल इन आउटलाइन होता है और उसका आउटलाइन जो होता है वो ओवल होता है, ओवल शेप का होता है। और जो उसका प्यूपेशन कहाँ होता है, तो अंडर सरफेस ऑफ लीव्स में प्यूपेशन होता है। अब इस तरह नीम का निम्फल पीरियड पाँच से तैंतीस दिन का होता है समर में और सत्रह से तिहत्तर दिन का विंटर में होता है। इस तरह से वाइट फ्लाई का लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है। अब चलिए जानते हैं कि इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है। तो जो निम्फ और एडल्ट क्या करता है कि सेप करता है सेल्फ सेप को अंडर सरफेस ऑफ लीव्स से। इससे क्या होता है कि प्रीमेच्योर डिफोलिएशन होता है Cotton में और सूटी मोल्ड का फॉर्मेशन होता है, क्योंकि हम हेमिप्टेरा ऑर्डर किए तो हनी ड्यू सेक्रेशन होता है।
और शेडिंग ऑफ बर्ड्स होता है, बर्ड्स जो भी होते हैं वो झड़ जाते हैं। और जो भी बॉल्स होता है, Cotton बॉल होता है, उसका मतलब उसका फॉर्मेशन पुअर होता है और ओपनिंग नहीं हो पाता है। और इससे क्या होता है, जो Cotton में ये हम मैंने बताया कि ये वायरल डिजीज़ की वेक्टर है, तो ये Cotton में लीफ कर्ल वायरस की वेक्टर है। और ये पॉलीफेगस pest है, तो इसका बहुत सारा बायोटाइप्स देखा गया है। और ये okra में yellow vein clearing mosaic, yellow vein mosaic की वेक्टर है। आप देख सकते हैं येलो okra में येलो वेन मोजाइक किस तरह से होता है। और आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह आक्रमण हुआ है आपका वाइट फ्लाई का। ये वाइट फ्लाई, ये वाइट फ्लाई का निम्फ और एग और ये निम्फल स्टेज है। तो आप इस तरह से पहचान कर सकते हैं। अब इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, तो हम लोग सबसे पहले white fly tolerant varieties use करेंगे। हम लोग सीड ट्रीटमेंट करना जरूरी है, इमिडाक्लोप्रिड या थियोमेथॉक्सिम से करेंगे। हम लोग टाइमली सोइंग करेंगे और स्पेसिंग जरूर इसेंशियल रखेंगे और लेट सोइंग को अवॉइड करेंगे। अब जो भी क्या कल्टीवेटेड होस्ट है, जैसे हम लोग करेंगे कि जैसे Cotton के लिए हम लोग क्या बोल, को बोलते हैं कि जैसे Cotton क्रॉप के लिए तो आ, हम लोग एज ए इंटर क्रॉप हम लोग यूज़ कर सकते हैं ब्रिंजल का, भिंडी का, और okra में हम लोग यूज़ कर सकते हैं टोमेटो का। मतलब हम लोग जो भी अलग अल्टरनेटिव होस्ट है उसके लिए उसको हम लोग यूज़ करेंगे एज ए इंटर क्रॉप। अब हम लोग क्या करते हैं कि Cotton को हम लोग क्या करेंगे कि साल में एक बार ही यूज़ कर उगाएंगे, ताकि आ, मतलब ताकि क्या हो कि वाइट फ्लाई को अपना होस्ट ना मिल पाए Cotton में। अब हम लोग क्रॉप रोटेशन यूज़ करेंगे, जो भी नॉन प्रीफेयर्ड होस्ट है उससे हम लोग क्रॉप रोटेशन करेंगे, जैसे sorghum, रागी, maize, ये सब नॉन होस्ट प्लांट है वाइट फ्लाई के लिए। उसी तरह हम लोग जो वीड सेल जैसे एप्टिलोन इंडिकम हुआ या सोलेनम नाइग्रम हुआ, ये सब वीड है, वीड्स हैं जिसमें ये वाइट फ्लाई मतलब सर्वाइव करती है, तो इसको हम लोग रिमूव करेंगे। हम लोग जुडिशियस इरिगेशन मैनेजमेंट करेंगे और नाइट्रोजन नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स का अप्लीकेशन हम लोग जुडिशियस करेंगे, क्योंकि एक्सेसिव अगर वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाए तो pest का आक्रमण ज़्यादा देखा जाता है। फिर हम लोग वाइट फ्लाई का मॉनिटर करने के लिए हम लोग येलो पेन ट्रैप यूज़ करेंगे या फिर स्टिकी ट्रैप यूज़ करेंगे। फिर हम लोग रिमूव कर सकते हैं, कलेक्ट और रिमूव कर सकते हैं वाइट फ्लाई इन्फेस्टेड लीफ को, जिससे क्या होगा कि pest को हम लोग मैनेजमेंट कर सकते हैं। फिर हम लोग हम लोग यूज़ कर सकते हैं नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट, या फिर हम लोग इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं, या फिर फिश ऑयल रोजिन सोप का यूज़ कर सकते हैं। वन के जी पर forty litre of water spray करेंगे। तो इस तरह से हम लोग वाइट फ्लाई का मैनेजमेंट करते हैं। अब चलिए जानते हैं स्पॉटेड बोलवार्म के बारे में या फिर shoot and fruit borer of okra के बारे में। तो इसका साइंटिफिक नेम है इयरिस इयरियस बेटेला या फिर इयरियस इंसुलाना। ये दो तरह की स्पेसीज लगती हैं।
तो इसकी ऑर्डर लेपिडोप्टेरा है और इसकी फैमिली नॉक्टुडी है। ये कॉस्मोपॉलिटन है और मेजर pest, इसका वर्ल्ड वाइड मतलब ये pest देखा गया है। इसका होस्ट रेंज Cotton, भिंडी, होलीहॉक, हिबिस्कस में देखा गया है, फिर एबिटुलन इंडिकम में भी देखा गया है। अब चलिए इसका हम लोग बायोनॉमिक्स जानते हैं और इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है और इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे स्पॉटेड बॉल वार्म या सूट एंड फ्रूट बोरर का, तो चलिए जानते हैं। तो जो भी इसका जो इयरियस बिटेला है इसका ग्रीन फोरविंग होता है, तो आप देख सकते हैं ग्रीन फोरविंग है और वाइट स्टिक प्रेजेंट होता है। आप देख सकते हैं किस तरह वाइट स्टिक प्रेजेंट है। अब जो इयरियस इंसुलाना होता है वो कम्प्लीटली ग्रीन होता है, तो उसमें वाइट स्ट्रिप प्रेजेंट नहीं होता। ये आप देख सकते हैं किस तरह कम्प्लीटली वाइट है, उसमें वाइट स्टिक प्रेजेंट नहीं है। अब जो क्या होता है कि उसका एग जो होता है sky deep sky blue colour का होता है, सिंगली एग ले करता है और एक पीरियड तीन दिन का होता है। और लार्वा जो होता है ब्राउन होता है, ब्राउन कलर का होता है और उसमें क्या होता है कि वाइट मीनियन मीडियन लॉन्गिट्यूडनल स्टिक होते हैं। तो आप देख सकते हैं वाइट कलर के लॉन्गिट्यूडनल स्टिक प्रेजेंट है। अब जो लास्ट थोरेकिक सेगमेंट होता है और, और एब्डोमिनल सेगमेंट होता है, उसमें क्या होता है कि फिंगर शेप्ड मतलब प्रोसेसेस होते हैं, मतलब फ्लेसी ट्यूबरसल्स होते हैं। अब जो वन और फिर क्या होता है जो इयरिस बिटेला होता है उसमें क्या होता है कि विदाउट फिंगर शेप्ड प्रोसेसेस होते हैं। जो विटेला में होता है फिंगर शेप्ड प्रोसेसेस नहीं होते हैं, जबकि इंसुलाना में होता है। अब लार्वल पीरियड 10 से 12 दिन का होता है। प्यूपेशन कहाँ होता है तो Cotton के बोल में होता है, या फिर या फिर सिल्कन कोकून में होता है, या फिर okra में जो फ्रूट होता है भिंडी में भी होता है। अब इसका प्यूपल पीरियड 7 से 10 दिन का होता है। तो इस तरह से आप इसका लाइफ साइकिल जान सकते हैं। अब इसका सिम्टम क्या है, डैमेजिंग सिम्टम, तो जब भी in the beginning of season होता है क्रॉप का, और क्रॉप जो Cotton का क्रॉप फ्यू वीक्स ओल्ड होता है, तब जो होता है कि कैटरपिलर हेच आउट होते हैं एग से, और उससे क्या उसके बाद वो बोर करते हैं टॉप टेंडर सूट पे या फिर पोर्शन ऑफ the suit पे। उससे क्या होता है कि जो भी सूट होता है वो विदर करता है या फिर ड्रूप होता है या फिर ड्राई हो जाता है, ड्राई ऑफ हो जाता है। अब डिपेंडिंग अपॉन लोकेलिटी 50% तक डैमेज होता है। अब जो बॉल्स होते हैं जब बड़ा बिगिन डेवलप होते हैं बॉल्स होने वाले, तब ये कैटरपिलर मूव करते हैं सूट से बॉल्स की ओर और बॉल्स में होल बनाते हैं। होल बनाने से क्या होता है कि जो बॉल्स होते हैं square and balls, small balls होते हैं, वो लार्वा से इंज्योर्ड हो जाते हैं और ड्रॉप हो जाते हैं बॉल्स। उसके बाद जो डेवलपिंग बॉल्स होते हैं वो डैमेज होने के बाद फिर वो बॉल्स ग्राउंड में गिर जाते हैं, और इन्फेस्टेड बॉल्स जो नहीं गिरे होते हैं उसमें क्या होता है कि लार्वा क्या करता है कि उसका सीड पे फीड करने लगता है, सीड पर फीड करता है और अपना एक्सक्रिएटा फिल कर देता है।
इस तरह से जो अफेक्टेड बॉल होते हैं वो प्रीमेच्योरली ओपन हो जाते हैं और Cotton में, और वो बहुत ही मतलब डैमेजिंग डैमेजिंग हो जाता है। और अब okra में इसका क्या डैमेजिंग सिम्टम है, तो लार्वा क्या करता है, टेंडर टर्मिनल सूट पे बोर करता है वेजिटेटिव स्टेज में, फ्लावर बड्स पे या फिर यंग फ्रूट्स पे। और डैमेज सूट्स क्या होते हैं, ड्रूप कर जाते हैं, विदर अप या ड्राई अप, ठीक Cotton की तरह ही होते हैं। और इन्फेस्टेड फ्रूट क्या होते हैं, डिफॉर्म शेप के हो जाते हैं और अनफिट फॉर कंजप्शन। और जो बोर होल्स होते हैं वो अनप्लग, मतलब वो प्लग्ड होते हैं एक्सक्रियाटा से। आप देख सकते हैं किस तरह प्लग्ड विद एक्सक्रियाटा है, और ये आप देख सकते हैं फ्रूट पे किस तरह आप लार्वा का इन्फेस्टेशन देख सकते हैं। आप यहाँ Cotton में किस तरह से आक्रमण होता है आप देख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि टनलिंग हुआ है सूट पे, फिर स्क्वायर फीडिंग हुआ है, हाँ फ्लेड स्क्वायर हुआ है, मतलब जो स्क्वायर फीडिंग हुआ है आप देख सकते हैं किस तरह स्क्वायर फीडिंग हुआ है। फिर फीडिंग ऑन फ्लावर, फ्लावर पे किस तरह फीडिंग हो रहा है। फिर एक्सक्रिएटा से किस तरह बोल, मतलब जो होल बनाती है, तो जो Cotton के बोल में किस तरह ये होल बनाई हुई है। फिर बोल फीडिंग बाई देख सकते हैं किस तरह हो रहा है। फिर डैमेज पूरी तरह से किस तरह हो गया है Cotton में, आप पिक्चर में देख सकते हैं, क्लियरली आप देख सकते हैं। इस तरह से ये सूट एंड फ्रूट बोरर या फिर इस बोलर अटैक करती है। तो अब चलिए इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, तो हम लोग रेजिस्टेंट कल्टीवार उगाएंगे और हम लोग क्या करेंगे कि जो इन्फेस्टेड शूट्स है, बर्ड्स है, फ्लावर है, उसको कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय करेंगे। और जो अल्टरनेट होस्ट है जैसे हिबिस्कस स्पीसीज या एप्टुलन स्पीसीज, ये इसको हम लोग रिमूव कर देंगे ये इन इनको। फिर हम लोग एक पैरासिटोइड ट्राइकोग्रामा चेलोनस या चेलोनस ब्लैक बर्ने का यूज़ करेंगे। फिर फर्स्ट इंस्टार लार्वा के लिए हम लोग क्राइसोपर्ला कार्निया का एक लाख प्रति हेक्टेयर हम लोग यूज़ कर सकते हैं इस पैरासिटोइड का। फिर हम लोग लाइट ट्रैप का मॉनिटर के लिए यूज़ कर सकते हैं, at the rate twelve light trap प्रति हेक्टेयर हम लोग यूज़ करेंगे। फिर हम लोग फेरोमोन ट्रैप का यूज़ कर सकते हैं, फाइव प्रति पाँच फेरोमोन ट्रैप प्रति हेक्टेयर हम लोग यूज़ कर सकते हैं। फिर हम लोग बीटी फॉर्मुलेशन का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे Dipel at the rate two gram per litre. अब हम लोग कोई भी इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं हम लोग, या फिर हम लोग neem seed kernel extract botanical insecticide का यूज़ सकते हैं, जैसे एजाडिरेक्टिन जो कि बॉटनिकल है, neem seed kernel extract, neem oil, ये सब का हम लोग यूज़ कर सकते हैं, या फिर कोई भी इंसेक्टिसाइड ज़रूरत पड़ने पे इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग हम लोगों ने विस्तार पूर्वक जाना Cotton जेसिड के बारे में, वाइट फ्लाई के बारे में एवं shoot and fruit borer of okra या स्पॉटेड बोलवार्म के बारे में विस्तार पूर्वक जाना। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ आएंगे। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।